आज के लेसन में मैं आपसे बहुत ही ज्यादा जरूरी चीज के बारे में बात करने वाला हूं। इस चीज का नाम है Ad Rank. देखिए, गूगल सर्च ads पे जब एड रन हो रही है तो अकेले एक कंपनी नहीं है जो एड रन कर रही है, है ना, बहुत सारी कंपनीज हैं जो कि एड रन कर रही है। फॉर एग्जांपल, अगर आप अभी गूगल पे सर्च मारोगे बाय शूज, तो बड़ी सारी कंपनीज हैं, फ्लिपकार्ट भी रन कर रही होगी, अमेजॉन भी रन कर रही होगी, मिंत्रा भी रन कर रही होगी, तो और भी बड़ी सारी कंपनीज होंगी जो कि एड रन कर रही है। तो अब सवाल ये है कि ये गूगल कैसे डिसाइड करता है कि कौन सी एड नंबर 1 पे दिखे, कौन सी एड नंबर 2 पे दिखे, कौन सी एड नंबर 3 पे दिखे, कौन सी 4 पे दिखे और कौन सी एड दिखे ही नहीं। तो अब इसके लिए गूगल एक चीज का यूज करता है जिसको कि गूगल कहता है Ad Rank. अब जैसा आप नाम से समझ सकते हैं, Ad Rank is ads की रैंकिंग, ठीक है जी, ads की रैंकिंग। अब Ad Rank कैसे डिसाइड करता है गूगल? तो दो चीजें हैं जो कि Ad Rank में फैक्टर करती हैं या मैटर करती हैं। पहली है क्वालिटी स्कोर और दूसरा है बिड। तो फॉर्मूला क्या है? Quality score into bid is equal to ad rank. अगर आपके एड की रैंक है 10 तो आपकी एड सबसे ऊपर दिखेगी, 9 है तो आपकी एड दूसरे नंबर पे, 8 है तो आपकी एड तीसरे नंबर पे। अब ये देखो, ये बड़ा ही सिंपल कैलकुलेशन मैं दिखा रहा हूं, बट गूगल बड़ा ही स्पीडी कैलकुलेशन होता है, विद इन नैनो सेकेंड्स कैलकुलेशन होती है और बड़े सारे फैक्टर को लेके कैलकुलेशन होती है। फैक्टर्स लाइक यूजर कहां से सर्च कर रहा है, यूजर की पास्ट हिस्ट्री कैसे रही है सर्चेस की, यूजर कैसी ads पे क्लिक करता है, तो ये सारे फैक्टर को कंसिडर करके गूगल ये डिसाइड करता है। इसकी कैलकुलेशन इतनी सिंपल नहीं है जितनी मैंने आपको बताई है। तो यहां पे दो चीजें हैं, पहली क्वालिटी स्कोर और दूसरी बिड। बिड से तो आप समझ ही रहे हो कि आप गूगल को कितने पैसे देने के लिए तैयार हो, ठीक है, कितने पैसे देने के लिए तैयार हो उसे हम कहते हैं बिड। अब देखो, गूगल को बस पैसे नहीं चाहिए आपसे, गूगल को क्या चाहिए? पैसे प्लस क्वालिटी। अगर आप पैसे ज्यादा दोगे बट आपकी क्वालिटी खराब है तो आपकी ads टॉप पे नहीं दिखेंगी।
अगर आप अपनी टॉप पोजीशन मेंटेन करना चाहते हो then you have to focus both on quality score as well as ads. ठीक है, तो अब बिड तो आप समझ ही गए, बिड क्या है कि आप गूगल को कितने पैसे दे रहे हो, that is bid, simple. So दूसरी चीज जो है क्वालिटी स्कोर। तो अब सवाल उठता है कि ये क्वालिटी स्कोर क्या है। तो अगेन जैसे आप नाम से समझ सकते हो, क्वालिटी स्कोर, गूगल आपकी ads को क्या देता है, आपकी ads की, आपके लैंडिंग पेजेस की क्या जज करता है, क्वालिटी। आपकी एड कॉपीज की क्या जज करता है गूगल, क्वालिटी। ये होता है वन टू टेन के बीच का नंबर। तो जब भी गूगल पे कोई भी यूजर सर्च करता है, गूगल Ad Rank देखता है और आपकी ads को रैंक करता है। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया था यूजर की सर्च हिस्ट्री, लोकेशन, ये सारी चीजें भी हैं जो फैक्टर करती हैं। सो गूगल हर बार जब भी आप कोई भी सर्च करते हो तो ये चीजें देखता है और देन ads को रैंक करता है। तो ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आपकी ads की, आपकी लैंडिंग पेजेस की, इन सब की क्वालिटी बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा अच्छी हो। तो अब हम देखते हैं कि क्या-क्या चीजें हैं जो गूगल क्वालिटी स्कोर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मानता है, या क्या-क्या ऐसी चीजें हैं जो कि आपके क्वालिटी स्कोर को डिसाइड करती हैं। तो नंबर वन चीज है, सो नंबर वन चीज है आपके ads की CTR. CTR is click through rate. तो आपके ads की जो सीटीआर है वो बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। क्यों जरूरी है, तो एक एग्जांपल से समझो। सपोज करो ये गूगल है, गूगल पे कंपनी ए है जो ऐड चला रही है और कंपनी बी है जो ऐड चला रही है, दोनों गूगल पे ऐड चला रही है। अब कंपनी दोनों का कीवर्ड क्या है, सपोज करो डिजिटल मार्केटिंग, ये दोनों का कीवर्ड है। अब सपोज करो अगर कंपनी ए के कीवर्ड सौ बार सर्च होते हैं और कंपनी की के बी के कीवर्ड भी सौ बार सर्च होते हैं, बट जब कंपनी ए के कीवर्ड सौ बार सर्च होते हैं तो बस पाँच लोग ऐड पे क्लिक करते हैं। कितने लोग ऐड पे क्लिक करते हैं? पाँच। और जब कंपनी बी के कीवर्ड सौ बार सर्च होते हैं तो दस लोग ऐड पे क्लिक करते हैं।
ठीक है, दस लोग एड पे क्लिक करते हैं। अब देखो बिड हमने बात की थी, क्या होता है कि आप गूगल को कितने पैसे दोगे। Most of the times, most of the times maximum advertisers पैसे देते हैं क्लिक्स पे। मतलब जब एड पे क्लिक होगी तो पैसे कटेंगे। इसका मतलब है जब एड पे क्लिक होगी तभी गूगल पैसे कमाएगा, अगर एड पे क्लिक नहीं होगी तो गूगल को पैसे नहीं मिलेंगे। तो अगर एडवर्टाइजर ए के बस पांच क्लिक आए, सपोज करते हैं एक क्लिक का खर्चा है पचास रुपए, तो गूगल को कितने मिलेंगे, ढाई सौ रुपए, और इधर है पचास तो गूगल को मिलेंगे पांच सौ रुपए। ये तो होगी पहली चीज। दूसरी चीज, अगर एक एड पे क्लिक नहीं आ रही और दूसरे एड पे क्लिक आ रही है, इसका मतलब है कि जो दूसरी एड है वो ज्यादा रेलेवेंट है। ठीक है, तो पहला फैक्टर क्या था? पहला फैक्टर था आपका सीटीआर, दूसरा फैक्टर है आपके एड की रेलेवेंस, देन तीसरा जरूरी जो फैक्टर है वो गूगल देखता है आपका लैंडिंग पेज। आपका लैंडिंग पेज कैसा है, क्या आपका लैंडिंग पेज जो कीवर्ड है उसके हिसाब से है कि नहीं, क्या आपका लैंडिंग पेज रेलेवेंट है कि नहीं, यूजर फ्रेंडली है कि नहीं। देन चौथी चीज जो गूगल देखता है वो देखता है लोडिंग टाइम। तो ये मेन मेन चीजें हैं जो गूगल देखता है। ठीक है, तो एक बार मैं दोबारा रिकैप कर देता हूं, गूगल कैसे डिसाइड करता है कि कौन सी एड कहां दिखे, तो गूगल यूज करता है Ad Rank, राइट। अब Ad Rank क्या होता है, आपका क्वालिटी स्कोर इनटू बिड, कि आप कितने पैसे देने को तैयार हो इनटू क्वालिटी। क्वालिटी किस चीज की, आपके ads की, आपके लैंडिंग पेजेस की, इन सब की क्वालिटी। तो अगेन क्वालिटी स्कोर में मेजर मेजर चीजें क्या हैं, तो क्वालिटी स्कोर में मेजर चीजें हैं, सबसे पहला है सीटीआर। क्या चीजें हैं जो क्वालिटी स्कोर को इंपैक्ट करती हैं, तो पहला है सीटीआर, आपकी एड पे कितनी क्लिक आ रही है वो हो गया सीटीआर। देन दूसरी चीज हो गई आपकी एड कितनी रेलेवेंट है। देन तीसरी चीज हो गई आपका लैंडिंग पेज कैसा है, वो कितना रेलेवेंट है। देन चौथी चीज हो गई कि आपके पेज की लोडिंग स्पीड कैसी है, राइट। तो ये मेजर चार चीजें हैं जो कि आपके क्वालिटी स्कोर को फैक्टर करती हैं, आपके क्वालिटी स्कोर को इंपैक्ट करती हैं। ठीक है, अब इनके अलावा भी बड़ी सारी छोटी-छोटी चीजें हैं, हंड्रेड्स ऑफ चीजें हैं जो कि फैक्टर करती हैं या जो कि इफेक्ट करती हैं, बट ये चार मेजर ऐसी चीजें हैं जिसे आप कंट्रोल कर सकते हो। इसके अलावा और क्या चीजें हैं जो आपके क्वालिटी स्कोर को इंपैक्ट करती हैं, तो आपके एड अकाउंट की हिस्ट्री।
अगर आपके एड अकाउंट की हिस्ट्री बहुत खराब है, अगर एड आपके एड अकाउंट की हिस्ट्री ऐसी है जहां हमेशा अनसक्सेसफुल ads रही हैं, जहां ads हमेशा डिसअप्रूव रही हैं, तो गूगल आपके एड अकाउंट को भी कम रेट करेगा, आपके एड अकाउंट के प्रति हमेशा स्केप्टिकल रहेगा। तो ये भी एक फैक्टर है जो कि आपके क्वालिटी स्कोर को इंपैक्ट करता है। इसके अलावा आपके डोमेन की परफॉर्मेंस, अब गूगल के पास आपके डोमेन का सारा डेटा है, तो आपका डोमेन हिस्टोरिकली कैसे परफॉर्म करता है, उसके क्या सीटीआर रहते हैं, उसके क्या कन्वर्जन रेट रहते हैं, नॉट कन्वर्जन रेट बट उसके सीटीआर कैसे रहते हैं, यूजर का लैंडिंग पेज एक्सपीरियंस कैसे रहता है, तो ये सब भी फैक्टर करते हैं। अब ये फैक्टर आप देख नहीं सकते हो, बाकी फैक्टर आप देख सकते हो, हम बड़े सारे तरीके हैं जिससे हम उन्हें जज कर सकते हैं, बट ये जो फैक्टर है एड अकाउंट की हिस्ट्री, इसमें आपको पता ही है, अगर आपके एड अकाउंट की हिस्ट्री खराब है, right, then there is not much that you can do, या तो आपको एड अकाउंट ही बदलना पड़ेगा। बट अगर आपका लैंडिंग पेज खराब है तो उसमें बड़ी सारी चीजें हैं जो आप कर सकते हो ताकि आप उसे इंप्रूव कर सको। ठीक है जी। सो एक बार हम रिकैप कर लेते हैं कि क्वालिटी स्कोर, जैसे मैं पहले आपको बता चुका हूं, आपके ads, लैंडिंग पेजेस, इन सब की क्वालिटी है। क्वालिटी स्कोर होता है वन टू टेन के बीच में, और क्वालिटी स्कोर को क्या फैक्टर करते हैं, बड़ी सारी चीजें इंपैक्ट करते हैं, सीटीआर है, रेलेवेंसी है, लैंडिंग पेज है, लोडिंग टाइम है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं जो कि आपको क्वालिटी स्कोर के टाइम इफेक्ट करती हैं और जिसपे आपको हमेशा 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 ध्यान देना है। अब बात यह है कि आपके, आपकी क्वालिटी स्कोर कितनी होनी चाहिए। देखो बेस्ट सिनेरियो में तो आपकी क्वालिटी स्कोर होनी चाहिए टेन, राइट, बट ये पॉसिबल नहीं है। दस क्वालिटी स्कोर रखना बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही मुश्किल काम है, हमेशा आप अचीव नहीं कर सकते। सो मेक श्योर कि आपका क्वालिटी स्कोर छह से सात तो है ही। ठीक है जी, मेक श्योर कि आपका क्वालिटी स्कोर छह से सात है ही। अगर आपका क्वालिटी स्कोर छह से सात से भी नीचे है देन ये आपके लिए बड़ी दिक्कत की बात है, आपको ads पे काम करना पड़ेगा, आपको अपनी क्वालिटी स्कोर इंप्रूव करनी पड़ेगी। ठीक है, तो अब हम इस पे भी बात कर लेते हैं कि कैसे आप अपना क्वालिटी स्कोर इंप्रूव कर सकते हो, क्वालिटी स्कोर को कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो। तो इसके लिए बड़ी सारी चीजें हैं जो आप कर सकते हो। पहली चीज आप क्या कर सकते हो, आप रेलेवेंट keywords यूज करो। keywords के बारे में हमने पढ़ा था ना, keywords क्या होते हैं, तो जो भी यूजर जाके सर्च करता है गूगल पे उसे हम keywords कहते हैं। तो मेक श्योर कि आप रेलेवेंट keywords यूज करो। दूसरी चीज, आप कैची ads लिखो, आप ऐसी ads लिखो कि यूजर आपकी ads पे क्लिक करे।
ठीक है, यूजर आपकी ads पे क्लिक करे। तीसरी चीज, आप यूज करो बड़े सारे नेगेटिव keywords। अब ये नेगेटिव keywords का मतलब होता है ऐसे कीवर्ड्स जिसपे आपकी एड ना दिखे, उन्हें हम कहते हैं नेगेटिव keywords. ठीक है, चौथी चीज लैंडिंग पेज। जो भी भी आप लैंडिंग पेज बनाओ उस पे आप अपने keywords यूज करो। तो सपोज करो आपका कीवर्ड है डिजिटल मार्केटिंग, तो मेक श्योर कि जो आप लैंडिंग पेज बना रहे हो उसमें डिजिटल मार्केटिंग आप दो तीन जगह यूज कर रहे हो। ठीक है, इससे क्या होगा, आप देखोगे कि लैंडिंग पेज की जो परफॉर्मेंस, जो स्कोर होता है, क्वालिटी स्कोर जो होता है वो थोड़ा सा अच्छा होता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कीवर्ड स्टफिंग करनी है, आपको कीवर्ड स्टफ नहीं करना, राइट। कीवर्ड स्टफिंग से आपको बचना है, वो अच्छा इंपैक्ट नहीं करेगा। ठीक है, तो ये था about quality score. Make sure कि आपका जो एड का क्वालिटी स्कोर है वो 6 से 7 रहे। अब अगेन आपने देख ही लिया कि अगर क्वालिटी स्कोर अच्छा रखना है तो क्या करना पड़ेगा आपको। आपने 4-5 चीजें देखी जो हम सही कर सकते हैं ताकि क्वालिटी स्कोर हमारे इंप्रूव हो। क्वालिटी स्कोर क्यों अच्छा रखना है? क्वालिटी स्कोर इसलिए अच्छा रखना है कि क्वालिटी स्कोर अफेक्ट करता है आपकी एड की रैंक को। एड की रैंक क्या होती है? आपकी quality score into bid is equal to ad rank. तो अगर आप चाहते हो कि आपकी एड हमेशा अच्छा परफॉर्म करे, आपकी एड हमेशा ऊपर दिखे, तो आपके एड की क्वालिटी स्कोर भी बेटर होना चाहिए और आपके, आपकी बिड भी अच्छी होनी चाहिए। अगर आप हो और एक आपका कॉम्पिटिटर है, अगर आपका क्वालिटी स्कोर बहुत अच्छा है और बिड थोड़ा सा कम है कंपेयर टू योर कॉम्पिटिटर, तो आप अपने कॉम्पिटिटर से फिर भी ऊपर दिखोगे। क्यों दिखोगे? क्योंकि आपका क्वालिटी स्कोर ज्यादा अच्छा है और बिड आपका बहुत थोड़ा सा कम है। ठीक है जी, so that's it about quality score. आगे के लेसन्स में हम और सीखेंगे about Google AdWords. Thank you so much.